पूरी दुनिया दे वेच रियाना 10 लाख तो भी जादा फ्लाइटा एक जगा तो दुजी जगा ते जान दियाने इंडिया वेची ही हरोई 70 तो 80 ही यार फ्लाइटा और दिया हन जेकर एक्सपार दी मनियता हुआई जात्रा दुनिया दी सब तो सेफ ट्रांसपोर्ट सर्विस है क्योंके बाकी ट्रांसपोर्ट साधना दी बेच जमेके रेल, बासकार या मोटर सैंकल आदे वेच हाथ से बहुत ज़्यादा हुंदे ने सब्सक्राइटा दी फ्लाइट ना भी होया सी, एस कटना तो एक दन पहला ही ए फ्लाइट ट्रांट तो अड्मेंटन गई सी, जथे एस दा रेगुलर मेंटेनस चेक अप भी होया मोंटरियल पहुंचके एस ज़हाई दे फ्लाइट मेंब्रा ने अपने ड्यूटी बदली सी, ओथे ही एंट्री होंदी है एस प्लेन दे नमे पाइलेट कैप्टन रॉबिट पेटरसन दी, जिनना दे को लगपक 15,000 कांटे फ्लाइट उडाउन दा एक्सपिरियंस है, एव जिनना इनको लगपक 17,000 कांटे आधा फ्लाइट एक्सपिरियंस सी, और तुसी ऐते एचीज दरत्ते आ रुखो कि ए ओ समासी जदो कनेड़ा अपने पराने मेजर मेंड शिस्टम, बातलब अम्पीरियल यूट तो अपने नमे मेटरिक सिस्टम दे विच अपगरेड कर र 767 प्लेन दे विच नवा मेट्रिक सिस्टम में यूज कर रही सी पर बाकी सारे प्लेन दे विच ओ पराने अंपीरियल सिस्टम दी ही वर्तों कीती जन्दी सी रिफ्यूलिंग टीम नूँ फ्लाइट नंबर 113 दे विच बाई ही यार 300 kg फ्यूल पर अंदे लिगा गया एर कनेटा दी फ्लाइट 143 767 प्लेन सी और बेलकुल नवा होन दे कारन रिफ्यूलिंग टीम नूँ लगया कि एस प्लेन दे वेच भी इंपीरियल यूड दी वर्तों कीती जन्दी है एही कंफ्यूजिंग दे कारन उननने एस प्लेन दे विच बाई ही यार 300 kg फ्यूल पर अंदी बिजाई एस दे विच बाई ही यार 300 पाउंट तेल पर दता जेड़ा कि ए दास रहा सी कि प्लेन दे लेफ्ट इंजन ने काम कारना बंद कार दता है ए लोग मॉंट्रिय अग दे फ्यूल पर के वापस अंड मेंटर नू जा रहे सां जदो उनना खबे इंजन दे बांद होन दी खबर मिली ए फ्लाइट दो रास्ते दे बेच बिच अगे कोणके कारन टारी ही यहार फर्ट दी उचाहिएटे जहां आज़ा सारा फ्यूल खातम हो गया सि ते प्लेन दे बीच जड़ी एलेक्टरसिटी आरी सि और ब्हाट बिचली कार जहां आएद बहुत सारे मोंट्रिंग एस्टूमेंट भी बांद होगे Captain Pierce सांट ते उसपे फास्ट ओफिसर ने होन चेती तो शेती फैंसला लेना सी क्योंगे होन की करना क्योंके होन उन्हादे क्रूव अते काड़ पसेंजरा दी जैंतगी सर्फ उन्हादे हाथ वेच ही सी उन्हादे कोर हन चाहादे वेच वेलकोल भी फ्यूल नहीं थी ते जहादा दुन्ने इंजन बांद हो ऑचोके साँ जहादो प्रॉपर बिजली ना मेल दी होर कारन जहाद आफी जाला इंस्ट्रूमेंट भी बांद होगे साँ जहाँ आई दे सर्फ कोच एनालोग एंस्ट्रूमेंट ही काम कारे सी उनने सब्तो पहला 767 प्लेयन दा एमरजंसी लेंडिंग गाइड मैनूल खुलेया ते ए देखना शुरू किता के दूमें इंजन बांद होनते उननों की करना चाहिदा है बहुत जारा लबड दे उननों पता लगया के उस मैनूल दे बच अजही कोई कंडिशन ही नहीं सी तोके उस्तो पहलना कदे भी किसे जहाँ आई देना अजहाँ हाथसा नहीं हुए असी के उस दा रास्ते दे बचाड़े ही फ्यूल खत्म हो गया हुए ये मैनूल बनान बाले टीम ने कदे भी ये नहीं सोचाए सी के जही भी कोई स्थेती आ साकती है ऐसली जहाँ आई दे मैनूल दे बच ऐस दा कोई हाल नहीं सी ऐस्तो बद कैप्टन पियर सान ने प्लेन दी ओथे ही के ते सुपर सीरियस लैंडिक करवान दा फैंस ला कीता इत्ते प्राब्लम ए सी के लाइट ना होन कारके उनना दी स्पीड वर्टिकल इंडिकेटर अल्टिटुड काम नहीं कार रहे सान ते उनना पुल ए जानना दा कोई त्रीका नहीं सी के ओ किनी अचाई ते ओडरे ने ते किनी स्पीड देना थले नू जा रहे ने ऐस्तो बद कैप्टन ने अपने पूरे एक्स्पीरियंस ली वर्टो की ती प्लेन नू थले नू लैंड कर बोना शुरू कर दता केप्टन पियर संग 400 किलोमेटर पर हायर दी स्पीड देना थले नू लैंड कर रहे संग ते फस्ट ऑफिसर रे कलकुलेट कर रहे संग के ओ अईनी स्पीड देना विनिपेक दे एरपोर्ट ते लैंड कर सकते नी जा नहीं असनो बाद उननो एरफिक कंट्रोल ने दस है कि यह बहुत तेजी देना थले नू आ रहे न थे बहुत काट दूरी अगे नू बाद पा रहे ने ते ऐस कंडीशन दे वैचो विनिपेक दे एरपोर्ट ते नहीं पहुंच सकन गे उननन दे नाल बेटे फास ओफिसर नू और तेम ही उननन दे पराने एरफोर्स टेशन गिमली दी याद आ गई प्लेन दे लेंडिंग गेर नू ग्रेप्टी दी मददे ना बार कड़े आ गया किसे भी तरह दी लेंडिंग देली प्लेन दी वर्टी काप स्पीड ओस ट्रैम बहुत ज़ादा सी पर उननना दे उड़े रैसक लेंड तो बिना दूजी कोई ऑप्शन नहीं सी पर अजे भ और जेहा सी जड़ा कि उनना दे जहाई दे एमर्जंसी लेंडिंग नू ओर भी ज्यादा खतरना कप ना साकथा सी एस ता पहला कारण ए सी कि जहाई दे इंजन भी नहीं काम कार रे सां ते जहाई दे बेच बिना लैट तो उननन गुछ भी देखना काफी ज्यादा मोश्क प्लेड भी तेज़ी को कम रहा है तो अगैज तेकर जहाँ जहाँ आए तो टेड्ली गता स्टेरिंग सेश्टम भी काम हो रहा है तो फिल सारी देनल देms जिज़ां पाराइए जेदो जयां नहीं नहीं होया जिमें ही प्लेइन ने जमीन देनल पहला कुंटेक्ट कीता, तथा कैपटन पीर्सा ने उसे टैम ही पूरी फोर्स देनल जहाई दी ब्रेकल गाए जस्ते कम जहाई दा अग्गे वड़ा नोस बील जहाई दे अंदर चले गया ते जहाई दा अग्गे वड़ा हिस्सा जमीन दे नल तकरा गया जस्तो बाद एक वारो फिर हवादे बेच उच्छडेया ते द्वारा फिर जमीन दे नल तकरा गया ते प्लेन बैठर वड़ी था जिते के बहुत सारे लोग बैठ के रेस देख रेसान उनना दे उपर जा चड़ दा एस तो बाद कैप्टन ने प्लेन दे सर्फ पिछले राइट भील दे ही ब्रेक लगाए जैसे कार्ण मिट्टी दे बच लेंडिंग गेर टॉट गया एस तो बाद जहाएदा सेंटर बड़ा पार्ट भी जमीन देना टाच हो गया जैसे कार्ण हूर भी जैदा फ्रेक्शन जरनेट होई ते प्लेन रोक गया जैसे कार्ण नहीं होया थी क्योंकि उननने फ्यूल लेवल चेक नहीं की ते फ्यूल क्लीरंस देट थी पर अजही स्थिती दे बच भी प्लेन नो ठीक लेंड करवाउंड दे कार्ण उननन एयर और स्टेंडिंग एर मैन शेप देना एफ ए आई ने सन्मानत कीता ते ऐस तो अगे भी उनना ने अपना पाइलेट केरियर जारी रखेया ते 767 प्लेन दे बेच भी कुछ मेंटनेस करवाउंड तो बाल उसने भी कई उडाना पर हिया ते लगपक 25 सालना बाद ए जहाँ आज भी सान दो हिया आठ दे बीचर टा झाल